नमस्कार दोस्तों, देखिए आज आपका आबकारी का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हुआ और सेकंड शिफ्ट की जो अभी पेपर होने वाला है या हो रहा है। कुछ स्टूडेंट ने कुछ क्वेश्चंस बताए हैं, ये उनके द्वारा बताए गए क्वेश्चंस हैं जिनको हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं। हो सकता है इसमें से कुछ क्वेश्चंस ना भी आपके एग्जाम में आए हो, कुछ क्वेश्चंस आ गए हो, क्योंकि कोई भी स्टूडेंट जब बताता है तो हम हंड्रेड परसेंट उस पर भरोसा भी नहीं कर सकते कि हाँ ये आए ही होंगे, ठीक है। और ऐसा भी नहीं सोच सकते कि ये प्रश्न नहीं भी आए होंगे, ठीक है। पर कुछ ऐसे क्वेश्चंस है या कोई ऐसे चैप्टर हैं जिनके बारे में हम बता देते हैं ताकि आपको ये पता रहे कि आने वाली आपकी जो शिफ्ट का पेपर है वो कैसा आ रहा है या कैसा आ सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं रीजनिंग की बात कर लेता हूं। तो रीजनिंग में आप लोगों का जो पेपर आया है ना वो बहुत ही अच्छा आया है। एक भी प्रश्न ऐसा नहीं है कि जो हमने ना पढ़ा हो या अलग से आया हो, सारे वही चैप्टर आए हैं जो हमने पढ़े हैं। बस एक बार मैं फटाफट से लिख देता हूं या बता देता हूं कि वो कौन से चैप्टर थे, सिर्फ काम की बात, ठीक है। जैसे कि सबसे पहला महत्वपूर्ण टॉपिक आप लोगों का कोडिंग डिकोडिंग। अब कोडिंग डिकोडिंग जो है, आप लोगों में से कुछ लोगों के फोन मैसेज आए, उन्होंने कहा सर पांच प्रश्न आए, कुछ कह रहे आठ प्रश्न आए, तो कम से कम आप पांच से छह प्रश्न तो इसके मान के चलिए। पांच से छह प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग के, किसी ने दस भी बताए हैं, तो पांच से छह प्रश्न तो आएंगे ही आएंगे, क्योंकि ये डिजर्व करता है भाई कोडिंग डिकोडिंग। उसके बाद आपका एनालॉजी क्लासिफिकेशन, मैं हर बार कह रहा था कि एनालॉजी क्लासिफिकेशन से कम से कम चार प्रश्न आएंगे और आए हैं। एनालॉजी क्लासिफिकेशन आप लोगों का जो प्रश्न है वो कम से कम पांच प्रश्न आप लोगों को देखने को मिले हैं, चार से पांच प्रश्न आप लोगों को देखने को मिले ही हैं। और ये प्रश्न बहुत आसान, साधारण से आसान से प्रश्न है। कोडिंग डिकोडिंग में भी आपको कोड पूछा गया, सारी टाइप से पूछा गया। आपको ऊपर कह दिया भाई P A W A N इसका कोड क्या है, वो नंबर में पूछ ले, वो लेटर में पूछ ले, सेम चीज है। वही आपको एक और किसी नाम दे दिया और उसका कोड पूछा गया। संख्या का कोड पूछ लिया, एक दो तीन चार पांच को दस, एक दो तीन चार पांच को पांच छह सात आठ नौ लिखा है, तो नेक्स्ट वाली संख्या का कोड क्या होगा। तो सेम चीजें, अंतर वगैरह देखना है। सीरीज से कोई क्वेश्चंस बहुत कम देखने को मिले हैं। पहली ऐसी एग्जाम है जिसमें सीरीज का एक भी प्रश्न, कुछ कह रहे हैं कि आया है एक प्रश्न और कुछ कह रहे हैं नहीं आया है, तो सीरीज का कोई प्रश्न देखने को नहीं मिला। बट सीटिंग अरेंजमेंट, भाई सब सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। बैठक व्यवस्था, सीटिंग अरेंजमेंट, और आपको इसके क्वेश्चंस कम से कम तीन से चार प्रश्न देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको सर्कल में लोगों को बिठाना है। आठ लोगों से रिलेटेड क्वेश्चंस आएगा, जैसा कि कल हमने मैराथन में पढ़ा था, सेम आप लोगों को आठ लोगों को अंदर की तरफ मुंह करके बिठाना है, ठीक है। हो सकता है आने वाली शिफ्ट में आपको लाइन से पूछ लिया जाए, स्क्वायर से पूछ लिया जाए, सीटिंग अरेंजमेंट आना चाहिए। समय ज्यादा नहीं लेना है, कम समय में सीटिंग अरेंजमेंट को करना है। ब्लड रिलेशन से क्वेश्चंस को देख, ब्लड रिलेशन से क्वेश्चंस आए थे, ब्लड रिलेशन दोनों ही टाइप से क्वेश्चंस पूछे गए थे। आप लोगों का नॉर्मल जो पजल वाले क्वेश्चंस होते हैं जिसमें कि कोई किसी की माँ बेटा बहन है वो वाला प्रश्न, और दूसरा है कोडेड ब्लड रिलेशन, तो दोनों ही प्रश्न पूछे गए थे आप लोगों से ब्लड रिलेशन से संबंधित, ठीक है। डायरेक्शन से प्रश्न एक पूछा गया था, तो ये भी ध्यान रखना, डायरेक्शन से ज्यादा प्रश्न आते नहीं है, एक आध एक आध प्रश्न ही आते हैं, तो एक दो प्रश्न आपको डायरेक्शन से देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे अगर मैं बात करूं तो आप लोगों का वाटर इमेज से एक क्वेश्चन देखने को मिला था।
इमेज से संबंधित वाटर इमेज से मिला था, या कोई वाटर इमेज की जगह कह रहा है एम्बेडेड फिगर से था, तो ठीक है। आप लोगों का मतलब आकृति वाले क्वेश्चंस तो कम से कम तीन चार तीन चार देखने को मिलने ही है, और ये तो आपको मिलेंगे। अच्छा, काउंटिंग फिगर से कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिला था कि त्रिभुज गिनिए, चतुर्भुज गिनिए, ऐसा कोई प्रश्न नहीं था। बाकी फिगर वाले से प्रश्न तो आएगा, चाहे वो एम्बेडेड से आए, सीरीज से आए, एनालॉजी से आए, क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन से आए, जो नॉन वर्बल रीजनिंग की होती है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। उसके अलावा आप लोगों का जो प्रश्न आया था आ, उसमें एक और प्रश्न था कैलेंडर। कैलेंडर मैंने कहा था कैलेंडर इस बार पूछा जा सकता है, कैलेंडर आप लोगों से पूछा गया, दो प्रश्न पूछे गए कैलेंडर से, और नॉर्मल है दोनों प्रश्न। एक तो पूछा था कि कोई एक, मैं मन से बना रहा हूं, ऐसा कोई प्रश्न था, तीन मार्च को अगर मान लीजिए शनिवार है, तो उन्होंने ये पूछा था कि पंद्रह मार्च से लगाकर चौबीस अप्रैल तक कितने ऐसे शनिवार हैं जो विषम तारीख पर आए हैं, विषम तारीख पर कितने ऐसे शनिवार हैं जो आए हैं पंद्रह मार्च से चौबीस अप्रैल तक। और एक नॉर्मली था कि अगर मान लीजिए चौदह अप्रैल को शनिवार है तो पंद्रह अप्रैल को, मतलब पंद्रह अगस्त कर लीजिए, पंद्रह अगस्त को क्या वार होगा, है ना। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस किए हैं। एक क्वेश्चंस को बता रहे थे, एक सिंपल सी डेट से आया, जैसे कि पांच जून दो हज़ार छह को क्या वार है, सिंपल सा एक ऐसा क्वेश्चन आया। तो दो से तीन प्रश्न देखने को मिले हैं, मैंने तीन लिखे हैं, इसका मतलब तीन नहीं आए हैं, इन दोनों में से कोई एक आया होगा या इन दोनों में से कोई एक आया होगा। तो दो प्रश्न कम से कम आपको कैलेंडर से देखने को मिलेंगे। क्लॉक नहीं आई थी, तो क्लॉक जिन लोगों को नहीं आती घबराना की बात नहीं है, पर आने वाली शिफ्ट में आ भी सकती है, इसलिए पढ़ लेना। उसके अलावा अगर मैं बात करूं आप लोगों का, तो इनइक्वलिटी जो असमानता था, उससे अभी तक कोई प्रश्न किसी ने बताया नहीं है कि असमानता से कोई प्रश्न आया था, तो असमानता अभी तक आई नहीं है। असमानता मतलब समझ रहे ना, ये वाला ये वाला जो सिंबल वाले क्वेश्चंस थे वो अभी तक नहीं आया है। हाँ, लॉजिकल रीजनिंग से क्वेश्चन जरूर आए हैं, लॉजिकल लॉजिकल रीजनिंग इससे क्वेश्चंस आए हैं, पर कोई बेहतरीन तरीके से बता नहीं पाया कि कौन सा क्वेश्चन आया ही है, है ना। लॉजिकल रीजनिंग बिल्कुल आई होगी और आनी भी चाहिए, तो आती ही है, तो हमारे कांस्टेबल वगैरह में आएगी, लॉजिकल रीजनिंग आएगी। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो डाइस और वेन डायग्राम बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो अगर जो लोग अभी तक इनको नहीं पढ़े हैं, आज की शिफ्ट में आया कि नहीं इसका तो अभी तक किसी ने नहीं बताया इन चैप्टर के बारे में, बट ये पढ़ के ही जाना, इससे कम से कम दो प्रश्न किसी भी शिफ्ट में देखने को मिल ही सकते हैं। रीजनिंग ज़्यादा रही है, कम से कम तीस प्रश्न से ज़्यादा की रीजनिंग आई है, तो समझ जाइएगा तीस नंबर से ज़्यादा आपको केवल रीजनिंग देके जाएगा। साधारण सा पेपर है, अगर आप पढ़ के गए हो, अगर आपने पिछले कुछ दिनों की भी क्लासेस यूट्यूब पर, एप्लीकेशन पर कहीं भी ली है, आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा। तीस बटे तीस भी ला सकते हो, एक भी प्रश्न बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो ये था हमारा रीजनिंग का। चलिए अब आप लोग दीपक सर से या विशाल सर से जुड़िए और वो आपको जीके के बारे में, मैथ्स के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो चलिए, रीजनिंग बहुत आसान आई थी, दीपक सर से जुड़िए आप।
चलो भाई, हर बार की तरह पेन उठाने की ज़रूरत नहीं है, जो पढ़ाया था वही आया है, अदरवाइज कुछ भी नहीं आया है। ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ भाई, नॉर्मली वही है जो हम पढ़ते हैं, है ना। यही अंक गणित से आए थे सवाल और एडवांस मैथ्स से आए थे, है ना, एडवांस मैथ्स। ठीक है, इसको तो काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, बेसिक बेसिक टॉपिक आते हैं हमारे। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक से आए हैं क्वेश्चंस, एक एक क्वेश्चन सबसे आए हैं। एडवांस मैथ्स में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से भी क्वेश्चन बने हैं, ठीक है, दूसरा सिंप्लीफिकेशन से भी आए हैं, है ना, तीसरा हाइट एंड डिस्टेंस से भी आए हैं, ऊंचाई दूरी से, है ना, ज्योमेट्री से भी आए हैं, मतलब पूरा एडवांस मैथ्स ही है। ठीक है, पूरा एडवांस मैथ्स है, है ना। और <coughs> सांख्यिकी भी पूछी गई है, है ना, सांख्यिकी भी पूछी गई है। बेसिक बेसिक क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। आपकी इन सभी मैराथन मैं अभी थोड़े दिन में ले लूँगा, ठीक है, थोड़े दिन इसलिए क्योंकि मटेरियल रेडी नहीं है, वरना आज ही ले लेता, अब एक साथ भी सारे टॉपिक नहीं ले सकते। तो इनकी मैराथन जिनकी दस बारह दिन के बाद पेपर है उन सबके लिए हेल्प हो जाएगी, मैं इनकी मैराथन ज़रूर ले लूँगा। एडवांस मैथ्स ठीक आया है, मतलब अच्छा आया है, ऐसा नहीं है, है ना। पटवारी में भी यही एडवांस मैथ्स आना आना है, एक एक दो दो क्वेश्चन आ सकते हैं। अंक गणित यही percentage, profit and loss, discount, ratio और <clears throat> यही टाइम एंड वर्क है, नंबर सिस्टम है, सब कुछ आया था इसमें, है ना। तो इससे भी क्वेश्चन सेम टू सेम आए हैं जो नॉर्मली सारी सारे एग्जाम में आते हैं। तो मैथ्स को लेके मैं क्वेश्चंस भी क्या बताऊं आपको, basic basic calculation, A cube minus B cube का फॉर्मूला बताइए, इस तरीके के छोटे छोटे ही सिंपल सा पेपर बहुत आसान आया है, है ना। बस वो अब क्या है, स्टूडेंट्स, कोई लड़की बोल रही थी हमें फ़ोन लगा के कि, कि किस टो, किस टॉपिक का पता नहीं, किस टॉपिक का पवन सर से बात हुई थी शायद, कि दस नंबर का कुछ सांख्यिकी वांख्यिकी आ गया। भगवान जाने शिवरात्रि की उतरी नहीं होगी उसको, तो अब दस नंबर की <laughs> दस नंबर की सांख्यिकी तो क्या आई होगी, वो भगवान ही जाने, देवी जी क्या है, पी के आई है, भगवान जाने क्या है। इतने क्वेश्चंस तो नहीं आते हैं, पर ठीक है, एक एक दो दो क्वेश्चंस मान लीजिए, क्योंकि अगर इनके चार चार पाँच पाँच और इसके दस मान लिया उस लड़की के अनुसार, तो फिर तो कुछ आया ही नहीं होगा पेपर में मैथ्स के अलावा। क्वेश्चंस एक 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 आए होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं चार चार क्वेश्चन आए, पांच पांच क्वेश्चन आए, जो कि संभव नहीं है, है ना। टॉपिक ही चालीस होते हैं, क्वेश्चंस तो बीस तीस आए होंगे, सीधी बात है। हर क्वेश्चंस अगर एक एक टॉपिक का भी लें तो चालीस टॉपिक बनते हैं, तो चालीस क्वेश्चंस तो मैथ्स के नहीं आए होंगे। पेपर देखने के बाद ही अंदाजा चल पाएगा कि वो लड़की ने पी थी कि नहीं पी थी, तो दस नंबर की सांख्यिकी तो कोई नहीं मानेगा, तो इतने आया नहीं होगा। स्टूडेंट्स पढ़ते नहीं आधे आधे सही मायने में बताते नहीं है, सबका अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। कोई रीजनिंग की चीज़ मैथ्स में कंसिडर करता है, कोई मैथ्स की चीज़ रीजनिंग में, तो बता नहीं पाते हैं वो, ठीक है। चलो अब जीके पता कर लीजिए विशाल सर से क्या क्या आया था। बाकी लोड लेने की जरूरत नहीं है आपको, घबराना बिल्कुल नहीं है। जो आपका कांस्टेबल का सिलेबस है वही चीज़ें इसमें अंदर, थोड़ा एडवांस में ज़्यादा पूछा गया है, आप पढ़ लीजिएगा। और ये एनालिसिस वेनालिसिस मत देखिए, आप अपना सिलेबस कंप्लीट करिए। आज देख लिया तो देख लिया, हमारा भी कोई इरादा नहीं था कि आप लोगों को एनालिसिस करवाएं, लेकिन एक बस डर था ना मन में आपके कि क्या क्या पूछा जा रहा है, वो डर खत्म करने के लिए हम लोग लाइव आ गए हैं। रिकॉर्डेड दे रहे हैं हम आपको ये वीडियो, वरना हम भी लाइव आके सारी चीज़ें बता देते, ये आया वो आया, और ये अब देखने की ज़रूरत भी नहीं है, है ना। भटको मत, आप लोग अपनी तैयारी जारी रखो। चलिए विशाल सर से जुड़िए, है ना।
चलिए, आबकारी का पेपर था अभी, ठीक है, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हुआ है, डरने की कोई बात नहीं है, ठीक है। बहुत बेसिक से प्रश्न पूछे गए हैं जीके के अंदर, जो बच्चे बता रहे हैं उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता देता हूँ कि जो क्लासेस हमारी होती है उसके अंदर इन सारी चीज़ों को पहले ही कवर किया गया था, लेकिन आप ये अपने मुगालते दूर कर लेना क्योंकि कांस्टेबल में भी ऐसा ही हुआ था। पहली पहली शिफ्ट के क्वेश्चंस बहुत बेसिक से पूछे गए थे जीके के अंदर, और आज भी मुझे ऐसा लग रहा है कि हलवा प्रश्न जो आए हैं जीके के अंदर वो पूछे जा रहे हैं, है ना। लेकिन हो सकता है छब्बीस तारीख तक एग्जाम चलने वाले हैं, दो तीन दिन बाद या लास्ट के कुछ दिनों के बाद जीके का जो वेटेज है वो बढ़ भी जाए और हो सकता है कि वो ऐसा ही रहे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करें कि सर मध्य प्रदेश जीके से क्या कोई प्रश्न पूछा गया था, तो बिल्कुल सर एमपी जीके के जो क्वेश्चंस थे उनकी संख्या लगातार बढ़ी है और लगभग छः से सात प्रश्न, है ना, आप एवरेज मान सकते हो कि पांच प्रश्न तो एटलीस्ट मिले ही मिले हैं, ऐसा बच्चे बता रहे हैं, ठीक है। मैं हर बार यही कहूँगा क्योंकि ये क्वेश्चंस बताए गए हैं ना तो हमने पेपर दिया है ना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे एग्जाम्स देते हैं तो वो मैसेज करते हैं कि सर ऐसा पेपर आया था, ठीक है। हो सकता है कि आप में से भी किसी ने पेपर दिया हो, है ना, और उसमें से भी कुछ क्वेश्चंस आपको पता होगा सर ये तो नहीं आया था, है ना। तो कुछ बच्चे क्या होते हैं कि ऐसे ही जवाब दे देते हैं, आप समझ रहे होंगे मेरी बात को। क्वेश्चंस कैसे थे मध्य प्रदेश जीके के, तो देखो एक तो पूछा था कान्हा किसली नेशनल पार्क कहाँ है, ठीक है, कान्हा किसली नेशनल पार्क कहाँ है ये पूछा गया था प्रश्न। एक जयविलास महल के बारे में कोई प्रश्न आया था, एग्जैक्ट ये नहीं पूछा था कि जयविलास महल कहाँ है, है ना, शायद ये पूछा था कि जयविलास महल का डिजाइन किसने किया था, ऐसा कोई प्रश्न था। एक राय प्रवीण महल के बारे में पूछा था, आप सबको पता है राय प्रवीण महल हमने बहुत पढ़ा है, राय प्रवीण महल ओरछा के अंदर आता है, पढ़ा था हमने शायद, ठीक है, राय प्रवीण महल के बारे में पूछा था। उसके बाद परमार वंश के बारे में पूछा था, मैंने आपसे कहा था कि जो मध्य प्रदेश के जितने भी वंश हैं इनके बारे में प्रश्न आता है, तो आपका ये कर्तव्य बनेगा कि आप चंदेल के बारे में पढ़ लें, ठीक है, आप पंवार के बारे में पढ़ लें जो देवास के अंदर होते थे, ठीक है, परमार आपने पढ़ी लिया, आप कलचुरीज के बारे में थोड़ा सा पढ़ के जाएं क्योंकि हो सकता है कि वो कलचुरी की कैपिटल आपसे पूछ ले कि बताओ कलचुरी का कैपिटल कहाँ हुआ करता था। एक संविधान से कोई प्रश्न आया था और कहा जाता है कि भाई चुनाव आयोग का जो अनुच्छेद है वो पूछा था, आप सबको पता है चुनाव आयोग का अनुच्छेद नंबर तीन सौ चौबीस है, है ना, तीन सौ चौबीस।
और एक राष्ट्रपति से कोई प्रश्न आया था, ठीक है, नई शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति, ये करंट अफेयर से आप जोड़ सकते हो उसको, नई शिक्षा नीति। कुल मिला के बहुत बेसिक से प्रश्न है ये, और मेरे ख्याल से जिसने क्लासेस ली होगी उसने सारे अटेम्प्ट किए होंगे, और बहुत बेसिक बेसिक से प्रश्न है। और क्या प्रश्न है एक दो मैं और बता देता हूं आपको, है ना, सारे प्रश्न पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। भारत के वर्तमान राष्ट्रपति किस राज्य के राज्यपाल रहे, ऐसा भी कोई प्रश्न आया था, जो आपके वर्तमान में राष्ट्रपति महोदया हैं, है ना, वो कहाँ की राज्यपाल रही हैं, ये प्रश्न आया है। चचाई वाटरफॉल के बारे में पूछा गया है, देवगढ़ किले के बारे में पूछा गया। देवगढ़ किले के बारे में अगर आपने पढ़ा हो तो कुछ दिन पहले ही हमने इस किले को पढ़ा था, देवगढ़ किला, ठीक है, आप सबको पता होगा देवगढ़ का किला कहाँ है। ये बेसिक से प्रश्न आए। अब आपका एक और डाउट होगा कि सर करंट अफेयर से क्या कोई प्रश्न आया, तो हमेशा की तरह करंट अफेयर से भी प्रश्न आया है, और लगभग जो संख्या है करंट अफेयर में वो तीन से चार बताई जा रही है। कितनी बताई जा रही है? तीन से चार। और इसमें भी क्या आया है, तो जो मैं हमेशा से आपको बोलता हूं कि स्पोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और स्पोर्ट्स से ही प्रश्न पूछा गया था। और मध्य प्रदेश का विश्वामित्र अवार्ड कौन से सन से दिया जा रहा है, ये प्रश्न आया था मेरे ख्याल से, विश्वामित्र अवार्ड के बारे में प्रश्न पूछा गया था। उसके बाद अगर हम बात करें तो सूचकांक से एक प्रश्न आया था, सूचकांक, ठीक है, ये हमने पेड क्लास के अंदर पढ़ा है, है ना, सूचकांक की पूरी क्लास ली थी कि कौन से सूचकांक में हमारा जो स्थान है वो कौन से नंबर पे रहा है। उसके अलावा किताब के बारे में एक प्रश्न आया है, पुस्तक के बारे में प्रश्न पूछा गया है, है ना, पद्मावत के रचयिता कौन है, ऐसा भी एक प्रश्न मिला है, ठीक है। तो किताबों से लगातार एक दो प्रश्न की संख्या देखी गई है। तो ये बेसिक से क्वेश्चंस थे। मेरी आपको सलाह है कि हो सकता है इसमें से कुछ क्वेश्चन न पूछे गए हो, हो सकता है कि सारे ही प्रश्न ये आए भी हो पेपर के अंदर, लेकिन ऐसा तो होगा नहीं कि सारे के सारे ये बत्तीबाजी में आए होंगे, है ना। कुछ तो प्रश्न ऐसे हैं जो एग्जाम में आए हैं, और डेफिनेटली ऐसे प्रश्न जो आए हैं वो सरल सरल पूछे जा रहे हैं। हो सकता है कि आने वाले शिफ्ट में शाम को फिर जो शिफ्ट होगी उसमें क्वेश्चंस का पैटर्न बदल जाए, है ना, क्योंकि व्यापम हमेशा से ऐसे ही करता आया है, आप देखते आ रहे हैं। कांस्टेबल में ऐसे ही हुआ था, स्टार्टिंग के पेपर बहुत अच्छे आए थे, बाद में परेशानी आ गई थी बच्चों को, है ना। तो हो सकता है कि आबकारी में भी ऐसा ट्रेंड वापस से व्यापम फॉलो करे। कुछ बच्चे बोल रहे थे एमपीजीके के क्वेश्चंस, तो एमपीजीके के क्वेश्चंस की संख्या बड़ी है और इतने ही क्वेश्चंस लगभग पाँच छः क्वेश्चन आते ही आते हैं, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो Analysis Analysis के चक्कर में आप न रहे, है ना। बहुत सारे जगह पे आपको बहुत सारे एनालिसिस लाइव आके बताए जा रहे होंगे, तो उनके चक्कर में अभी न पड़े, क्योंकि आप डिमोटिवेट हो जाएंगे। हो सकता है क्वेश्चन कोई ऐसा बता दे जो आपको पता ही नहीं हो और आपको लगे सर, है ना। तो जहां तक अगर मैं आपकी पूरी बात करूं, इसका सार निकालूं, है ना, तो आप समझ सकते हैं कि रीजनिंग के अंदर मैथ्स के अंदर और जीके के अंदर लगभग वही प्रश्न आपके पेपर में आए हैं जो लगातार आपने मेहनत करके सीखे हैं एक साल तक, है ना। हम ये भी नहीं कह रहे भाई हमने पढ़ाया वही आया, भाई जो सारा पढ़ाया वो सीधी सी बात है, है ना। भाई रीजनिंग में जितने टॉपिक हैं सर ने सब पढ़ाए होंगे, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि भाई उसमें से ही पूरा वो है, ठीक है। यानी कि सारे ही क्वेश्चन जब पढ़ा दिए तो उसमें से ही आना है, है ना। हाँ, कोई ये कहे कि मैंने पचास क्वेश्चन बताए थे और पच्चीस उसी में से आ गए, तो हम कहेंगे कि भाई हमारा हम हम हैं, ठीक है। बाकी ठीक है, जीके मैथ्स रीजनिंग आपने बहुत बढ़िया मेहनत की होगी तो बहुत अच्छे नंबर आपके आए होंगे और बेसिक से प्रश्न आ रहे हैं, हमेशा ऐसे ही प्रश्न देखने को मिल सकते हैं और ट्रेंड चेंज भी हो सकता है, है ना। तो एनालिसिस के चक्कर में आप न पड़े, रिवीजन करें, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें। मेरी शुभकामनाएं आप सभी को कि बहुत अच्छे नंबर आप लेके आए। आबकारी, आबकारी के बाद पटवारी और पटवारी के बाद एसआई बनने के लिए आप लोग तैयार रहें। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। जय श्री महाकाल।